नमस्कार स्टुडेंट, स्टुडेंट ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है बीए पार्ट फर्स्ट, बीए बीए से बीकॉम पार्ट फर्स्ट के जो विद्यार्थी इस वर्श अपने डोकुमेंट वेरिफिकेशन करवाने वाले थे उन में से जो विद्यार्थी वंचित रहे गए उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये अपडेट है जिसको आप ज़्यादा सी ज़्यादा सेर करेंगे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको महत्वपूर्ण जानकारी जैसे ही हमें मिले हम आप तक तुरंट वहाँ विज़वा सकें बीए बीएसी बीकॉम पार्ट फरस्ट के जितने विद्यार्थी हैं जो डोकुमेंट वेरिफिकेशन कराने से बंसित रहे गए क्योंकि 27 तारिक डोकुमेंट वेरिफिकेशन कराने की अंतिम्तिती थी काफी ऐसे विद्यार्थी हैं जिनके डोकुमेंट अभी तक तयार नहीं हुए कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जिनके जाती प्रमान पतर नहीं बने कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जिनके AWS प्रमान पतर नहीं बने इसकी वज़े से काफी विद्यार्थी अपना admission college में regular देने से बंसीत रहे गए उन तमाम विद्यार्थियों के लिए ये बहुत ही मैतोपून अपडेट है कि आपकी अंतिम्तिती बढ़ाकर 2 अगस्त 2023 कर दी है जो भी विद्यार्थी राजस्तान के जितने भी विद्यार्थी हैं जिनोंने अभी तक college में document जमा नहीं किये मेरिट सुची में उनका नाम आया है वेटिंग मेरिट सुची में जिनका नाम आया है और वो अपना document college में verification कराने से बंसीत रहे गए उन तमाम विद्यार्थियों को मैं ये जानकरे दे दूं कि आपको एक बार फिर से दो तारिक तक मोका दिया गया है document verification कराने का और college में document जमा कराने का जो भी विद्यार्थी इस document verification से बंसीत रहे हैं वो सभी विद्यार्थी अपने document complete करके विश्वे राज के महावी द्याले में अपने document verification करवा कर उसकी फीस तुरंच जमा करेंगे ताकि आपका college में regular admission हो सके इसके साथ एक मैं तो पुन जानकारी ओर दे देता हूँ कि मैं साम को 7.5 बज़े से लेके 9 बज़े तक live आऊँगा कोई भी विद्यार्थी को किसी भी परकार की अगर कोई समस्या है तो वो सभी विद्यार्थी साम को 7.5 बज़े का live attend जरूर करेंगे ताकि आपको मैं किसी भी परकार की परिशानी है दोकुमेंट समन्दित अगर कोई परिशानी है तो उस सब परिशानियों में मैं आपकी प्रोब्लम को sort out कर सुकूँ तो साम को ज़़े से ज़़े विद्यार्थी जो है वो live attend करेंगे और मेरे साथ live पे connect होगे थैंक यू धन्यवाद